हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ZEE ENTERTAINMENT के स्टॉक के बारे में। सारी बात जानेंगे, सारे पैरामीटर पे बात करेंगे और आने वाले सपोर्ट और RESISTANCE भी जानेंगे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट किए हुए हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, स्टॉक से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट नहीं खुला है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एंजल ब्रोकिंग और जीरोधा का, आप वहां से डीमैट अकाउंट खुला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो सबसे पहले बात करेंगे स्टॉक का डिलीवरी क्वांटिटी के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 21.71% का डिलीवरी क्वांटिटी देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे स्टॉक का पीई रेशियो के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का पीई रेशियो 32.83 है और सेक्टर पीई माइनस नाइन पॉइंट जीरो सिक्स है। और डिविडेंड यील्ड की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 0.17% देखने को मिल रहा है। 2 से 3% का डिविडेंड यील्ड अच्छा माना जाता है, बट ये स्टॉक 1% से भी कम का डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करती है। तो ये सब चीज़ को आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। नेक्स्ट बात करेंगे इंट्रिंसिक वैल्यू के। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं current price is less than the intrinsic value. अभी जो प्राइस चल रहा है वो कम है इंट्रिंसिक वैल्यू से। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट की बात करें तो stock has been generating better return on equity than bank FD. Stock bank FD से अच्छा पैसा बना के देती है। डिविडेंड रिटर्न की बात करें तो stock does not offer attractive dividend return. Stock अच्छा डिविडेंड रिटर्न प्रोवाइड नहीं करती है। एंट्री पॉइंट की बात करें तो good time to consider as stock is not in overbought zone. अभी सही टाइम है स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए, अभी स्टॉक ओवरबोट जोन में नहीं है। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार स्टॉक का फाइनेंशियल लेवल पर नज़र डालते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं रेवेन्यू में एक अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, बट प्रॉफिट में कमी देखने को मिल रहा है 2019 के मुकाबले 2020 में। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 1% का स्टेक प्लेज में रखा गया है और प्रमोटर और प्लेज मिला के 4.77% का स्टेक देखने को मिल रहा है। और म्यूचुअल फंड के पास 3.77% का स्टेक है और डीआईएस के पास 9.68% का स्टेक है और एफआईएस के पास 67.32% का स्टेक है और अदर पार्टीज के पास 18.23% का स्टेक देखने को मिल रहा है। तो ये सब चीज़ को आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। चलिए एक बार देख लेते हैं एक्सपर्ट का क्या मानना है इस स्टॉक के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 60% एक्सपर्ट का ये मानना है कि इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना सही है, शॉर्ट टर्म के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। चलिए एक बार टेक्निकल लेवल पे देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं आरएसआई अभी बियरिश सिग्नल दे रहा है और मनी फ्लो इंडेक्स अभी न्यूट्रल बता रहा है और एमएसीडी अभी बियरिश सिग्नल दे रहा है। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार स्टॉक का सपोर्ट और RESISTANCE देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का पिवट पॉइंट है 182.35 और स्टॉक का फर्स्ट RESISTANCE है और सेकंड रेजिस्टेंस है 192.05 और थर्ड रेजिस्टेंस है 195.70 और स्टॉक का फर्स्ट सपोर्ट है 176.30 और सेकंड सपोर्ट है 172.65 और थर्ड सपोर्ट है 166.60। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट किए हुए हैं तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। स्टॉक से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं।